हेलो गाइस वेलकाम एक टो माइच चैनल आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप 3D लेडर इल्यूजन ड्रॉइंग कैसे बना सकते हैं तो जो कि मैं बनाऊंगा मारकर और शेडिक पैंसिल का यूज करके स्ट्रेडलर की तो अच्छेली वीडियो को स्टाट करते ह फॉस्ट फॉल गाइस मेकनिकल पैंसिल का यूज करके वही आउटलाइन बना लेंगे जो कि बनेंगी पेज के राइट हैंड वाले लोवर पार्ट के थोड़े से आगे से कर्व में लाइन बनेंगी और लेफ्ट साइड वाली लाइन को लाइन के पीच में से थोड़ा सा बनेंगी जैसे कि वीडियो में देख सकते हैं और उसके ओपर एक और लाइन बनेंगी की कुछ ट्राइंगल जैसी अब देख सकते हैं कुछ इस तरह से बनानाई थोड़ा लेप्ट साइड में होता हुआ अब हम स्केल का यूज़ करके और पेंसल का यूज़ करके पीच में लाइन बना लेंगे मैं तब लेडर बना लेंगे अब लेडर्स की बीच में लाइन देते हैं जो की लाइन होती है लेडर्स की लाइन देते हैं अब हम सबसे पहले जो मार्कर में यूज़ करता हूं उसका यूज़ करके हम लेडर को डाक कलेंगे डाक करूंगा और पेली सी लाइनों लाइन बनाओगा और फिर उसके बाद इसके बाद को अटाक के हाथ से लाइन को थोड़ा ढाक करूंगा सब्सक्राइब बना लेंगे लेडर की स्टेब्स झाल झाल तो मैं बनाती है, आप देख सकते हैं, अब में टूबी पैंसिल का यूज करके, जो हमने पेले नाइन पनाई थी, उस नाइन को दाख कर लूगा, मतलब शेट कर लूगा, दाख से लाइट इक्दम जैसा कि वीडियो में देख सकते हैं, अब गज़ ब्लैंडिंग स्टप का यूज करके, पहले ब्लैंड करूगा, और फिर प्रेस का यूज करके थोड़ा ब्लैंड कर लूगा, अब जो लेडर है, उसकी मैं शेडो बना लूगा, जैसा कि वीडियो में देख सकते हैं, जिस तरह से लेडर बनानी है, और फिर लेडर की लाइन भी बना देनी है, पहले लोगर लेडर बनाऊंगा, और फिर उपर शेडिंग करने बाद अपर लेडर भी बना दूगा, उस और डाक से नीचे लाइट आएगा, और फिर नीचे वापस से डाक, और एक के बीच में एक छोटी सी वाइट लाइन रहने देना, उससे काफी 3D लुक आएगा, ड्रॉइंग में, और फिर से ब्लैंड करेंगे, ब्लस के रिउस करके, अब शेडव बना लेंगे, अपर शेडव जो मैंने आपको बताया था कि शेड करने के बाद बनाएंगे, वो बना लेंगे अब, और फिर बीच में वापस लाइनिंग डाल देंगे, जो लाइनिंग डाल ले थी आमने रीचे भी, वाइस, आपको वीडियो पसंद आया होगा, पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल परने हो तो सब्स्राइब कर देना, मैं मिलता हूँ आपसे जल्दी नेक्स वीडियो में तब तक के लिए, गुडबाई, टेक कियर, सी यू सून, एं थैंक्स वर वाचिंग झाल